हेलो बच्चों, I am Pulkesh, my physics mentor. आज हम Kinetic Theory Of Gases यानी कि नया चैप्टर उसकी बात करेंगे। उसमें क्या पढ़ने वाले हैं, आज गैस के लॉ के बारे में चर्चा करेंगे और आइडियल गैस के बारे में जानेंगे कि वो किस तरह बिहेव करती है टेम्परेचर को राइज करने पे, टेम्परेचर को कम करने में। इससे पहले जितने भी वीडियोस डले हैं बराबर देखते रहें, बराबर नोट्स बनाते रहें, काम बनता स्टार्ट रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। इसको करते हैं नीचे और इसको करते हैं हम साइड। आपको बॉयल्स लॉ दिख, दिख गया होगा, हम करना स्टार्ट करते हैं। K T G, kinetic theory of gases. सबसे पहली बात, वैसे तो बहुत एक्सपेरिमेंटल आए इसके अंदर, पर एक जो मेन एक्सपेरिमेंटल थे, मतलब जो मिक्स करके काम हुआ था, मैक्सवेल प्लस बोल्ट्जमैन, इन दोनों ने क्या किया था, गैस के ऊपर पूरी तकनीक काम करी और अपना काम करना स्टार्ट किया। तो इन्होंने कुछ एग्जम्पशन दिए, वो क्या दिए थे, पहला दिया था कि all molecules are in random motion, मतलब गैस के मॉलिक्यूल शांत नहीं बैठेंगे, वेसल की दीवारों पे टक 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 ऐसे टकराते रहेंगे। तो नॉर्मल सी बात है, अगर टकराएंगे तो उनके पास क्या होगी, कुछ एनर्जी होगी, जिसका नाम हमने काइनेटिक एनर्जी दिया हुआ है। इससे पहले आप थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ के भी आ चुके हैं, अगर हम किसी भी वेसल के कोई गैस के मॉलिक्यूल को हीट देते हैं तो वो हीट क्या उसके मॉलिक्यूल को मिलती है और वो क्या करते हैं, भागना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सेकंड बात, सेकंड बात बोली, ये बहुत तगड़ा एग्जम्पशन था जो हम सेकंड पार्ट में इसके 8 से 9 एग्जम्पशन पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। There is no force of attraction और रिपल्शन in between molecules. Molecules के बीच में कोई भी अट्रैक्शन और रिपल्शन की प्रॉपर्टी नहीं है, उनके बीच में कोई भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स नहीं है, ऐसा बोलना सही रहेगा। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स मतलब उनके बीच में फोर्स क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या है, एब्सेंस होता है आइडियल गैस के लिए। सबसे पहली बात और सबसे आखिरी बात यही बोलूँगा कि हम जो चर्चा करने वाले हैं आज की डेट में, आज मतलब इस चैप्टर के बात करेंगे, उसमें सिर्फ और सिर्फ हम किसकी बात करेंगे, आइडियल गैस की।
जानते हो आइडियल गैस क्या होता है? आइडियल गैस होता है पीवी बराबर में N R T. What is P? P is the pressure, V is the volume, R is the gas constant, T is the temperature, N is the number of molecules. आ जाओ लिखवा देते हैं ताकि चर्चाओं में किसी प्रकार का कोई ट्विस्ट ना आए। प्रेशर, वी क्या है वॉल्यूम, एन क्या है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, आर क्या है गैस कांस्टेंट, अरे राजा क्या दिक्कत करता है, टी क्या है टेम्परेचर। ये क्या है आइडियल गैस की इक्वेशन है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई दी मैक्सवेल ने, मैक्सवेल और बोल्ट्जमान सर ने। उसके अकॉर्डिंग हम काम करना स्टार्ट करेंगे और सारी चर्चा जो करने वाले हैं वो आइडियल गैस के ऊपर ही करने वाले हैं। ये होता है तो क्या होता है, ये होता है तो क्या होता है, सही है। टेम्परेचर राइज होगा तो गैस का बिहेव कैसे होगा, अलग अलग एक्सपेरिमेंटल हुए, उसके बाद बॉयल्स लॉ आए, चार्ल्स लॉ, गैलुसो, एवोगाद्रो, सभी ने किया, डाल्टन, उनकी चर्चाएं आज हम कवर करेंगे विद न्यूमेरिकल के साथ साथ। आ जाओ मेरे साथ, सुनिए जी। सबसे पहला और सबसे आखिरी जो बात है कि हम मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को क्या बोलते हैं, एब्सेंस है उनके बीच में। अट्रैक्शन और रिपल्शन की प्रॉपर्टी आपको बता दी। साथ साथ हम ये बोलते हैं कि वो कॉन्टीन्यूसली वेसल पे क्या कहते हैं, टकराते रहते हैं। आप जानते हैं डी यू बराबर में D U K plus D U I की बात करते हैं, डी यू पी की बात करते हैं, सॉरी। तो हम क्या बोलते हैं, अगर पी को जीरो मान लिया तो D U K kinetic energy only रह जाएगी। ये मानते हो? मानना पड़ेगा, काइनेटिक एनर्जी। चलो ठीक है, इस चर्चा के साथ हम आगे बढ़ते हैं और बोलते हैं पहला नियम है हमारा जो वो है बॉयल्स नियम, बॉयल्स लॉ। स्पेलिंग चेक कर लेना यार, है ना, बॉयल्स लॉ, अपोस्ट्रोफ एस यहाँ आएगा इसको। क्या कहा बॉयल्स लॉ ने? अब आपको मैं ये नियम पढ़ाने से पहले एक चर्चा बताता हूँ जी। अब इन चर्चाओं में हम जो जो चीज़ें यूज़ करेंगे ना, उसके अलावा सबको कांस्टेंट कर देंगे। कहने का मतलब क्या है, P proportional one upon V या V proportional one upon P, this is called Boyle law. कहने का मतलब क्या है, किसी गैस की बात करते हैं उसके मॉलिक्यूल सिर्फ प्रेशर और वॉल्यूम पे डिपेंडेंसी दिखाएंगे, बाकी चीज़ें सब क्या हो जाएंगी, कांस्टेंट हो जाएंगी। In this the PV equals to R T कीजिए एक बार, तो आर टी टेम्परेचर लिखो खाली, आर मत लिखो, आर तो गैस कांस्टेंट ऑलरेडी है। टेम्परेचर is constant. अब आपको आइसोथर्मल याद आ जाएगा, टेम्परेचर कांस्टेंट करते ही। सही चर्चा। आप ध्यान रखना जी, आप कोई भी लॉ की बात करोगे, गैस, गैसेस, गैलुसेक लॉ की बात करोगे, चार्ल्स लॉ की बात करोगे, बॉयल्स लॉ की बात करोगे, उसके अंदर जिस टर्म को यूज़ कर रहे हैं उस टर्म को छोड़ के बाकी टर्म्स को क्या कर देना है हमने, कांस्टेंट कर देना है। चर्चाओं को वाकई बढ़ाते हैं, ग्राफ को चेक करते हैं। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ बन रहा है पी और वी के बीच में, तो ग्राफ कैसे आएगा, ढलता हुआ ग्राफ आएगा इस तरह से। ये तो था आइडियल गैस का ग्राफ। जब हम टेम्परेचर को राइज रखते हैं तो हमने एक चीज़ देखी, वो चीज़ क्या थी, ये रियल गैस का graph. When temperature rise the ideal gas graph behaves like real gas graph. जैसे टेम्परेचर को राइज करते हैं आइडियल गैस का ग्राफ, ऐसा बोल सकते हो रियल गैस का graph, not ideal, real gas का ग्राफ आइडियल गैस की तरह बिहेव कर रहा था। और जैसे ही हम टेम्परेचर को करते हैं कम, टेम्परेचर जैसे ही कम किया हमने, रियल गैस और आइडियल गैस के ग्राफ में बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्शन आना स्टार्ट हो गया, मतलब बीच में बहुत ज़्यादा गैप आना स्टार्ट हो गया। तो ये बात बोलनी संभव है कि हाई टेम्परेचर पे जो आइडियल गैस का ग्राफ है वो रियल गैस के ग्राफ की तरह बिहेव करता है, रियल गैस का ग्राफ आइडियल की तरह है। रियल पहले बोलोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो क्या लिखेंगे, when temperature is low the deflection between E E double N, double E N, sorry, between ideal and real gas very far, ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आना चलता है, डिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा आ जाता है। तो ध्यान रखना जी, आगे की चर्चाओं में जो रियल गैस का ग्राफ है वो हाई टेम्परेचर को हम फॉलो करना स्टार्ट करें। सही चर्चा है। चलो ठीक बात है, आपने बोला है तो मानना ही पड़ेगा। अगर आप इसको एक्सपेरिमेंटल बोल सकते हो तो बिल्कुल सही बात है। इसको एक्सपेरिमेंट से देखा तो ग्राफ ये बनना स्टार्ट हुआ, इस चर्चा से बाकी वो डॉटेड वाले की बात कर रहे हैं। लो क्या था, P proportional one upon V, P is the pressure, V is the volume की बात करना स्टार्ट करेगा। इसका उल्टा भी कर सकते हो, ठीक है चर्चा, चलो ठीक है। अच्छा, इस ग्राफ से हम एक चर्चा और करते हैं, रुको, ग्राफ से नहीं मतलब इस इक्वेशन से, यहाँ थोड़ा नीचे कर दूं बेटा, चलेगा चलेगा। अच्छा, हम बोलते हैं दो वेसल की बात करते हैं जिसमें दो सिस्टम की बात करते हैं। सिस्टम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सिस्टम याद रहता है, नहीं तो सिस्टम खराब हो जाएगा। हमने बोला कि एक गैस का प्रेशर P1 है, वॉल्यूम V1 है, temperature is constant. Second gas का प्रेशर P1 है और वॉल्यूम V2 है, ठीक है, और टेम्परेचर कांस्टेंट। इस ग्राफ से आप देखो PV PV लिख सकते हो, तो मैं बोलता हूं, डिब्बा बनाता हूं जी, P1 V1 बराबर में P2 V2, इंपॉर्टेंट है जी। काहे? क्योंकि जब हम न्यूमेरिकल करेंगे तो हमें यही काम आएगा। उसमें आपको दो गैसेस का प्रेशर दिया होगा, एक का वॉल्यूम गिवन होगा, सेकंड का वॉल्यूम निकालना होगा। बड़े बड़े छोटे से और बड़े ही नादान से न्यूमेरिकल मिल जाते हैं इसमें आपको, ठीक है। हो सकता है कि पेपर में पूछा जाए और पूछ लिया जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। चलो ठीक बात हो गया, कोई परेशानी दुविधा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, ये आपका हो गया। अब सेकंड जो हमारा लॉ है वह है चार्ल्स लॉ। वो क्या है? Charles law. इसको हटा दें, कोई दिक्कत थोड़ी है, चलो ये लो, फिर पूरा पढ़ लेंगे ना, दोनों नियम को पूरा खोल के पढ़ लेंगे। एक बार इसको साइड कर दो, इसको बीच में डिब्बा हमें यूज करेंगे। बड़ी सही लाइन लगी। चार्ल्स लॉ एलियस, ठीक है। चार्ल्स ने क्या बोला? चार्ल्स सर बोल रहे थे in this ideal gas volume proportional किसके होता है? टेम्परेचर के होता है। अब देखो वॉल्यूम और टेम्परेचर को कांस्टेंट कर दिया, पीवी इक्वल्स टू क्या है बेटा जी? एनआरटी। इसका रिलेशन छोड़ दिया, खाली इसका बनाया रिलेशन, सही चर्चा है। तो हम क्या कहेंगे, in this according to this law, अरे भाई क्यों कर रहा है यार, according to this law the pressure is constant. मतलब आप चार्ल्स लॉ की बात करोगे उसमें आप प्रेशर को बड़ी भांति आप कांस्टेंट कर सकते हो। ये चार्ल्स लॉ था। अच्छा, ग्राफ चेक करें, यहां बनाते हैं भाई, कैसा आएगा ग्राफ? थोड़ा सा ये यहां से लेना ना, सीधी रेखा आएगी, प्रोपोर्शनल की बात कर रहा है, इन्वर्सली की बात नहीं कर रहा। इसमें भी वही चर्चा रहेगी। In, in this law when temperature is high the real gas graph behaves like ideal gas graph. और टेम्परेचर को कम कर देंगे तो इन दोनों के बीच में डिफ्लेक्शन आना स्टार्ट हो जाएगा। इस चीज़ से वाकिफ रहिएगा, बहुत उम्दा चीज़ है जी। आप ये चीज़ देख रहे हैं, जहाँ जहाँ टेम्परेचर को राइज कर रहे हैं वहाँ आइडियल और रियल गैस लगभग मैच खा रही हैं। सही है चर्चा, चलो ठीक बात है, सही है। तो वी और टी के बीच में अच्छा जी, इससे भी कुछ इक्वेशंस बनाएंगे आपने, वो इक्वेशन क्या होगी फिर आपको बे-, इसका एक रामबाण बताऊंगा, उससे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपका। V प्रोपोर्शनल टी था बेटा जी, वही दो सिस्टम की बात करेंगे, V one upon T one बराबर में V two upon T two, very important, सही चर्चा है। इन दिस इक्वेशन टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। इन दिस इक्वेशन प्रेशर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। मानते हो? अरे मानना पड़ेगा जी, क्या दिक्कत कर रहे हो। अच्छा, ग्राफ चेक कर लिए, सारी चीज़ें पढ़ ली। अब, अब थोड़ी सी हम चर्चा को थोड़ा सा ट्विस्ट लेके आते हैं ताकि आपको चीज़ें याद रहें। थर्मो में पहुंचो, थोड़ा सा थर्मो में पहुंच जाओ, आ जाओ मेरे साथ, इसी से काम बन जाएगा आपका। ये बनाया सिलेंडर, ये लगाया पिस्टन, बनाओ मैगी, आओ इसके बीच में गैस के मॉलिक्यूल्स पड़े हैं। एक बात बता, पहले इस पे आते हैं, प्रेशर को बढ़ाएगा वॉल्यूम क्या, देख प्रेशर को बढ़ाएगा वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा, मानता है, मानना पड़ेगा। अब देख ये मैंने पिस्टन पकड़ा, कंप्रेसिबल की बात करना स्टार्ट कर रहा हूं, उसको कंप्रेस करना स्टार्ट कर रहा हूं, दबाना स्टार्ट किया, दबाना स्टार्ट किया, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, नॉर्मल सी बात है सर, डिक्रीज हो रहा है। मतलब अभी मैं बताने की बता रहा हूँ बस, सिर्फ आप ऐसे इसको मत, अब सर इसमें तो आपने टेम्परेचर को कांस्टेंट किया हुआ है, ये और वो है, रुक जाओ, सिर्फ बताने के लिए, याद करने का तरीका है और कुछ भी नहीं है जी। प्रेशर को बढ़ाना स्टार्ट किया, कम वॉल्यूम में क्या होगा, डिक्रीमेंट होना स्टार्ट होगा, मतलब ये लो हमें समझ आ रहा है, सही चर्चा। अच्छा, V proportional T, अगर वॉल्यूम बढ़ना स्टार्ट होगा तो टेम्परेचर क्या होगा, अराइज होना स्टार्ट होगा। ऐसा भी बोल सकते हैं, जब हम टेम्परेचर देना स्टार्ट करते हैं किसी गैस को तो उसका क्या वॉल्यूम बढ़ना स्टार्ट होता है। मान ले सिलेंडर के नीचे क्या लगा दिया, हीटअप कर दिया, इसको हीटअप करना स्टार्ट किया तो गैस के मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, भागना स्टार्ट करेंगे, एक दूसरे को टक्कर करेंगे, कोलाइज-, कोलिजन करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, मोमेंटम में चेंज लेके आएंगे। तो हम क्या बोलेंगे, गैस का मॉलिक्यूल टेम्परेचर राइज करने पर ऊपर जाने की कोशिश करेगा, भागने की कोशिश करेगा, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ना स्टार्ट होगा। वापस बोल रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ समझाने के तरीके से बताया ताकि चीजें याद रहें। और प्रेशर इसमें क्या है, कांस्टेंट किया हुआ आपने, दिख नहीं रहा क्या, कोई नहीं, बता दिया इसको, इसको समझाने के तरीके से बताया, याद रखिएगा, इंतजार कीजिए, आगे काम करना स्टार्ट करते हैं, पढ़ना स्टार्ट करें। एक बार रिपीट करता हूँ सारा काम ताकि दिक्कत ना आए। हाँ, केटीजी सबसे पहले Kinetic Theory Of Gases के बीच में हम जो चर्चा करेंगे वो करेंगे आइडियल गैस के अंदर चर्चा करनी स्टार्ट करेंगे। दूसरी बात करते हैं, दूसरी बात ये होती है कि गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो होता है, अट्रैक्शन रिपल्शन की बात करते हैं, वो एब्सेंस की बात करी मैक्सवेल और बोल्ट्जमान सर ने। और साथ साथ क्या बोला था कि हमने वेसल के अंदर जो भी मॉलिक्यूल होते हैं लगातार टकराते रहते हैं और रुकते नहीं हैं, क्या बोलेंगे, रैंडम मोशन, ठीक है, रैंडम मोशन करते रहते हैं। उसके बाद हमने आइडियल गैस के बारे में पढ़ा, P V equals to N R T, P क्या होता है प्रेशर, वी वॉल्यूम, एन क्या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, आर क्या गैस कांस्टेंट, टी क्या टेम्परेचर की बात करना स्टार्ट करता है। फिर हमने बॉयल्स लॉ की चर्चा करी, बॉयल्स लॉ में P proportional one upon V या V proportional one upon P की बात करनी स्टार्ट की। आप जानते हैं P V equals to constant होता है, मतलब P one V one equals to P two V two बोल सकते हैं, ये बात हमने बता दी आपको। In high temperature ideal gas graph behaves like क्या आएगा, रियल गैस ग्राफ, और टेम्परेचर लो करने पे उनके बीच में डिफ्लेक्शन ज़्यादा आना स्टार्ट होता है। This is Boyle's law. इतनी सी चर्चा आपका पेपर के अंदर, पेपर के अंदर क्वेश्चन जो आएगा वो आप फोड़ दोगे। आगे है चार्ल्स लॉ, और है भी इतना। चार्ल्स लॉ की बात करेंगे, वी प्रोपोर्शनल टी की बात करता है, मतलब अगर वॉल्यूम को, अ, प्रोपोर्शनल की बात करें तो सीधी रेखा का ग्राफ आएगा। हाई टेम्परेचर पे वी रियल गैस और आइडियल गैस का ग्राफ लगभग सेम होता है। वी अपॉन टी वन बराबर V two upon T two की बात करेंगे तो बिल्कुल करेक्ट बात करेगा। विश्वास रखो, सही काम चल रहा है। हो सकता है आगे आपको टेम्परेचर राइज करने पर इसका वॉल्यूम इतना बढ़ गया, one upon two seven three centigrade की बात करना स्टार्ट करेगा। इंतजार कीजिए, वो बता देंगे। या V equals to V naught plus one plus alpha delta T की बात भी करेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। स्लोप की बात भी करना स्टार्ट करेंगे, पर हमने जो मेन थ्योरी थी वो पढ़ ली है। चलो आ जाओ। बोला है for a given mass of a gas at constant temperature, temperature क्या है, कांस्टेंट है। मैं आपको पूरी इक्वेशन के अंदर एनआरटी, पूरी इक्वेशन के अंदर, पूरे फॉर्मूले के अंदर, पूरे नियमों के अंदर आप इस इक्वेशन को पकड़ के रखिए, ये आपका साथ नहीं छोड़ेगी। चलो ठीक है। Constant temperature, the volume of gas is inversely proportional to क्या आएगा, प्रेशर, मतलब वी प्रोपोर्शनल वन अपॉन पी आप बोल सकते हैं। इसमें क्या है, if M and T are constant, molecules of gas की बात की है या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात की है, एम अपॉन एन की बात करना स्टार्ट करता है, उससे कोई एम एन की बात करना स्टार्ट करता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता जी। आप लिख सकते हो या इसको एन भी लिख सकते हो, इसको एन लिख दो तो भी चलेगा। सही चर्चा, चलो ठीक है। P V equals to constant लिखना स्टार्ट कर सकते हैं हम। और जो आपको बताया था, if a system undergoes a change for P one V one T to P two V two T, अब अब लॉस क्या है, पी वन वी वन बराबर में पी टू वी टू, कहानी खत्म, खेल खत्म। सही चर्चा है। ग्राफ पे आओ जी, ग्राफ आपको ढलता हुआ ग्राफ दिया है इस तरह से। आपको मैंने, इसने सिर्फ आइडियल गैस का ग्राफ बनाया है, हमने रियल गैस के साथ आपको रिलेट करके बताया है इस तरह ग्राफ, जो एक्सपेरिमेंटल ग्राफ बोल सकते हैं इसको। सही है। ये ग्राफ P और वन अपॉन वी के बीच में, ध्यान रखना जी, क्या बोलो सर ऊपर तो टेढ़ा इधर जैसे कि, है ना, चलो ठीक है। ये ग्राफ स्ट्रेट आएगा। This law can be shown graphically in the PV, ठीक है, बता दिया हमने बच्चों को। नन्हे मुन्ने लड्डू आ जाओ, ओहो एग्जाम्पल बोला था ना करवाएंगे। देखो जी, थोड़े बहुत ही सिंपल और बहुत ही उमदा न्यूमेरिकल भी बोल सकते हैं, और साथ बनाए रखें क्योंकि इससे रमा हो जाएगा कि हाँ भाई हमने न्यूमेरिकल किए हैं, मतलब हाथ चलते रहेंगे, न्यूमेरिकल पे अप्रोच लगेगी। एक sample of oxygen with volume क्या है, 500 सीसी, एट प्रेशर क्या है, 2 ATM atmosphere, is compressed to a volume कितना है, 400 CC. What pressure is needed to do this if the temperature is kept constant? What pressure मतलब सेकंड प्रेशर की बात करना चाह रहा है। आप जानते हैं इक्वेशन जो होती है ये होती है, और हम भी जानते हैं कि आप ये क्वेश्चन बड़े आराम से फोड़ दोगे, फोड़ देंगे। चलो ठीक है। P one V one equals to P two, oh sorry upon V two equals to क्या आएगा, पी टू आएगा। अच्छा, वॉल्यूम ऑफ 500 सीसी की बात कर रहा है, 2 एटीएम की बात कर रहा है।
पाँच सौ, वी टू की बात कितनी कर रहा है बेटा, चार सौ कर रहा है। खचक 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 खचक, पाँच दूनी पाँच, पाँच दूनी दस अपॉन चार, टू पॉइंट फाइव ए टी एम। अब देखिए सुनिए जी, बच्चे को किसी को दिक्कत आती है कि सर आपने पाँच ऊपर यहाँ पे किया हुआ न्यूमेरिकल, आपको सोचोगे कि सर आपने पाँच सौ ऊपर क्यों लिया, हमें पता नहीं लगेगा कि वॉल्यूम कैसे पहला लेना है सेकंड लेना है। सुनिए, अगर मैं बोलूँ पहले आपका वॉल्यूम जो था पाँच सौ था, उसको कंप्रेस करके चार सौ कर दिया, तो सेकंड वॉल्यूम क्या हुआ, चार सौ ही तो हुआ। चल ठीक हो गया। अच्छा न्यूमेरिकल का आंसर यहीं दिया, छोटा सा न्यूमेरिकल है ताकि आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, पर बॉयल्स पे आने की संभावना बहुत ही कम होती है, उसके इंतजार मत कीजिए। चार्ल्स लॉ क्या बोला है, क्या था, वी प्रोपोर्शनल टी की बात करेगा। आइए मेरे संग, for a given mass of a gas at constant pressure, pressure क्या कर दिया बेटा जी, कांस्टेंट कर दिया, P V equals to N R T वापस V proportional T, N R तो हम कांस्टेंट मानते हैं, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, ठीक है, और पी इसमें क्या कर दिया, कांस्टेंट कर दिया। चलो ठीक है, increase one degree temperature volume is also क्या आएगा, increase one upon two seven three part of its initial volume, बोला था ना इस टाइप के आपको अगर एक डिग्री टेम्परेचर राइज करने के लिए वॉल्यूम के लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसको एक upon two seven three part of its initial volume का इंक्रीज करना पड़ेगा। सही है, चलो ठीक, आइए संग मेरे, बोला है at T degree volume at constant pressure जो आएगा, तो ये वी टी यहाँ नहीं आएगा राजा, इधर घूम के इधर आ गया, वी टी यहाँ आएगा, चलो कोई नहीं, वो एक्चुअली उसने आगे इक्वेशन में ही लिख दिया। V T equals to initial volume की बात कर रहा है one plus alpha T, alpha beta gamma के बारे में आपको मैंने बिल्कुल तरीके से वाकिफ़ करवाया हुआ है और रेशो भी बताया हुआ है, एक दो तीन की बात करना स्टार्ट करता है। अल्फा क्या है, वॉल्यूम एक्सपेंशन कॉफिशिएंट की बात करेगा, सुनिए जी, बराबर में one upon two seven three centigrade की बात करेगा अपॉन में, और हमारी जो इक्वेशन बनेगी वी प्रोपोर्शनल टी की बात करेगी। आप तो इसको इंपॉर्टेंट डाल लो जी, मैं कह रहा हूँ उससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। अब देख इस, इसको एक बार छोड़ दे, इसको छोड़ दे एक बार, इस पे आ, वी प्रोपोर्शनल टी के बीच में अगर आप बनाया, केल्विन की बात करना स्टार्ट कर रहा है, क्या आएगी, एक स्ट्रेट लाइन आएगी। सेम चर्चा करेंगे रियल गैस के साथ, डिफ्लेक्शन हाई टेम्परेचर पर बहुत कम होगा जी। आइए मेरे साथ, ये बोल रहा है कि जब हम टेम्परेचर कुछ देते हैं तो हमारा ग्राफ कुछ वॉल्यूम लेके उठता है, और पीछे के लिए हम क्या बोलेंगे, माइनस टू सेवन थ्री की बात करना स्टार्ट करा है। इस ग्राफ को देखिए, देखिए ये वॉल्यूम लेके कुछ उठा है तो ये देखो ये इसकी स्लोप बन गई।
वी नॉट अल्फा की बात करना स्टार्ट कर रहा है, सही है। अगर इस इक्वेशन को खोल के लिखें हम, थोड़ा सा बता देता हूँ ना, क्या दिक्कत कर रहे हो, तो क्या आएगी, V naught plus V naught alpha delta T. Delta T लिख लो, टी लिख लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, टेम्परेचर की ही बात करेगा, वाकिफ होना पड़ेगा। ये वी अपॉन टी कांस्टेंट की बात करना प्रारंभ करता है। This law can represented be graphically in terms of V and T. सही चर्चा ऊपर बता दिया ग्राफ, ये आपको बता दिया। कुछ टेम्परेचर राइज करने पर उसका one upon two seven three part क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अगर इंक्रीज होगा तो बेटा कुछ वॉल्यूम लेके चलेगा ना यार, क्या दिक्कत कर रहा है, इनिशियल वॉल्यूम कुछ लेके चलेगा, बस वही बात है। पर ग्राफ यही पूछता, अगर पूछता भी है तो। चलो एग्जाम्पल नंबर सेकेंड, फील्ड से पढ़ोगे तो काम बनेगा, पढ़ने के लिए पढ़ोगे तो काम नहीं बनेगा। बोलो हाँ, हमने चीज़ों को पढ़ना है, समझना है और पेपर को क्रैक करना है। और आसपास जो आपके लोग हैं, मतलब जो फैमिली के हैं, उनको देख के पढ़ो तो वैसे ही फील आना स्टार्ट होगा कि हाँ इनके लिए भी पढ़ना है। चलो ठीक बात है। 1500 M L of a gas at a room temperature कितना है, 23 degree, is inhaled by a person whose body temperature कितना है, 37 degree. If the pressure and mass stay constant, what will be the volume of gas in the lungs of the person? कहने का क्वेश्चन का मतलब क्या है, 1500 M L of gas a room temperature, उस टाइम स्टार्टिंग का टेम्परेचर क्या है, 23 डिग्री। बाद में बोल रहा है कि पर्सन का जो बॉडी टेम्परेचर है, एक्चुअली टेम्परेचर टी वन ये है, टी टू ये है, टी वन कितना है 37 और टी टू कितना है 23। Pressure and mass stay constant. देखिए जी, अभी ये क्वेश्चन करने के बाद मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा जी। कई बच्चों को क्या होता है कि अभी सभी आप लो पढ़ लोगे ना, गैलुसेक, एवोगैड्रो और सभी पढ़ लोगे, तो उसके बाद आपको एक प्रॉब्लम आएगी कि सर इस क्वेश्चन में हम कौन सा लो लगाएं, हमें समझ ही नहीं आ रहा। तो मैंने आपको एक ही चीज़ बताई हुई है, आप इक्वेशन को याद करने के बजाय उसमें क्या चीज़ कांस्टेंट है वो याद कीजिए, इक्वेशन तो खुद बन जाएगी, हाँ या ना। चलो इस क्वेश्चन का बताता हूँ, कोई नहीं। अच्छा बोला है, आप बताएं what will the volume of the gas in the lungs, मतलब वी टू की बात करना चाह रहा है। सुनिए अब देखिए, ये तो क्वेश्चन इस पे ही होगा ना, क्योंकि इसके बाद पढ़ रहे हैं यार। तुम तो ऐसे कह रहे हो कि सर आप तो ऐसे कर रहे हो, अरे हम ऐसे काहे करेंगे यार। टी टू, अच्छा वी वन कितना है जी, 1500 एम एल की बात कर रहा है।
ठीक है। और टी वन का जो टेम्परेचर है वो कितना है, सैंतीस है, मतलब टी वन जो है हमारा two seven three plus thirty seven, zero एक तीन, हाँ क्या गलत कर दिया क्या, नहीं सही करा है, कैल्विन में चेंज किया। टी टू जो है वो आएगा two seventy three plus twenty three, two ninety six बेटा, सही है। तो टी वन कितना है बेटा जी, तीन सौ दस है, और टी टू कितना है, टू नाइन्टी सिक्स। ये आपका सेकंड वॉल्यूम आ जाएगा। Fourteen seventy four point seventeen आएगा आपका एम एल में, कौन सा वॉल्यूम सेकंड की बात करेंगे। क्वेश्चन को चर्चा से वापस पढ़ते हैं, एक बार काम करना स्टार्ट करेंगे। जीरो से जीरो कट गया, fourteen seventeen point seventy four जो भी है। अच्छा वो देखो, अब देखो, अब आपको मैंने बोला कि आप क्या करोगे, P V equals to N R T, ये है। अब देख इस इक्वेशन में तेरे को पता है कि वॉल्यूम को छोड़ दो तो पी प्रोपोर्शनल टी की बात करेगा। सुनना एक बात, इंतजार कीजिए, बात बता देंगे क्या है। मान ले ऐसा हो गया तो आप बोलोगे सर गैलुसेक का नाम बन गया क्या? अगर मान लो मैं बोला इनको सारों को कांस्टेंट कर दो तो आप बोलोगे सर बॉयल्स बन गया क्या? मैं बोलूँगा इसको कांस्टेंट कर दो, आप बोलोगे क्या बन गया, चार्ल्स बन गया क्या? बिल्कुल सही बात है। जो चीज़ कांस्टेंट है उसको याद रखना ज़रूरी है। अगर फॉर्मूला याद रहता है फिर तो काम ही बन जाएगा, फिर तो आपको दिक्कत आएगी नहीं, क्योंकि साफ बोला है pressure and mass stay constant, काम बन जाएगा। सही चर्चा, चलो मानते हो। क्वेश्चन में किसी प्रकार की कोई दुविधा नहीं है। क्वेश्चन को थोड़ा सा एक बार रिपीट कर देते हैं, दिक्कत ना आए। रूम टेम्परेचर कितना है, ट्वेंटी थ्री है, in held by a person whose body temperature कितना है, थर्टी सेवन है। दोनों चर्चाओं को ध्यान रखना जी। क्या बोलता, fourteen seven point, fourteen seventeen point seventy four M L की बात करना स्टार्ट करें। आसान चीज़ है, मुश्किल नहीं, बनाओगे तो बनती जाएगी। चलो ठीक है, गैलुसेक लॉ की बात करना स्टार्ट करेगा। इसमें हम क्या करने वाले हैं, जो अभी आपको लॉ बताया है। In this law the volume is constant. अब वॉल्यूम कांस्टेंट आएगा तो क्या आएगा, P प्रोपोर्शनल T की बात करना स्टार्ट करेगा। वही एक डिग्री टेम्परेचर राइज पे उसका जो प्रेशर की बात करेगा वन पॉइंट टू सेवन थ्री की बात करना स्टार्ट करेगा। सही चर्चा, ग्राफ में चर्चा करें। ना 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 मैं जहां रहूं किताबें मेरे साथ रहे हैं, क्या बात है। वही सेम चर्चा, for high temperature ideal gas graph behaves like real gas. मैं उल्टा लिख देता हूं हर बार, रियल गैस और आइडियल ऐसे लिखना। टेम्परेचर हाई की ही बात करेंगे, लो की बात नहीं करेंगे, इस चर्चा से वाकिफ रहिए। अच्छा, अगर मैं बोलूं, क्या बोलूं, P one upon T one, P two upon T two, है सही है, तो क्या दिक्कत है, स्टार मार्क करो। वाकिफ हो? अरे होना पड़ेगा जी, आसान चीज़ है। अच्छा अच्छा, इसमें अगर आप बोलना चाह रहे हो कि हमें सर वेसल से बताओ तो हमें ज़्यादा समझ आएगा। अब एक वेसल लिया, उसको दबाना स्टार्ट कर दिया, कंप्रेस करना स्टार्ट कर दिया, क्या होगा? टेम्परेचर राइज करना स्टार्ट करेगा, क्योंकि वॉल्यूम डिक्रीमेंट की बात स्टार्ट कर रहा है। उसके वेसल के जो मॉलिक्यूल हैं उसको दबा रहे हो, वो भागेंगे, भागने के कारण क्या करेंगे, एक दूसरे से टकराएंगे और कटक-, टकराने से उनके मोमेंटम में चेंज आएगा। मोमेंटम चेंज आने के कारण उनमें हीटअप होना स्टार्ट होगा। हीटअप होने के साथ क्या होगा, टेम्परेचर राइज होना स्टार्ट होगा। हाँ या ना? सही बात है, चलो ठीक है, बहुत जल्दी बोल दिया। अच्छा, एक वेसल लिया, उसको दबाना स्टार्ट किया, ठीक है, दबाया दबाया दबाया, गैस के मॉलिक्यूल टक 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 भागना स्टार्ट करेंगे, अपनी काइनेटिक एनर्जी देना स्टार्ट करेंगे, देंगे एनर्जी देंगे तो क्या करेंगे, हीट को रेडिएट करना स्टार्ट करेंगे। हीट को रेडिएट करना स्टार्ट करेंगे तो वेसल का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, राइज हो जाएगा। बताने के लिए है, सिर्फ समझाने के लिए है, चर्चाओं को दिल पे नहीं लेना ताकि दिक्कत ना आए। चलो ठीक है, हो गई बात, मान ली। चलो गेलुसेक लॉ बोला है, according to, to this law for a given mass gas at constant volume की बात करता है, for increasing 1 degree temperature pressure is also increase. क्या था, एक point two seven, one upon two seven three की बात करेगा इनिशियल की, वाकिफ होना पड़ेगा जी। अच्छा, वो बोल रहा है एट टी टेम्परेचर की बात करेगा, यहाँ पी टी लिखो भाई, पी वन मत लिखो। पी टी क्या आएगा, P naught one plus beta T, और बीटा क्या है यहाँ पे, प्रेशर एक्सपेंशन कॉफिशिएंट की बात करेगा। इसको अगर खोल के लिखना चाह रहे हो तो ऐसे लिख सकते हो आप, P naught plus P naught beta T, हैं बीटा टी सही से। चलो ग्राफ बनाओ, ग्राफ बना है बिल्कुल सीधी रेखा। अब मैंने क्या बोला था, टेम्परेचर को कुछ राइज करने पर वो one upon two seven three part क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा अकॉर्डिंग टू अपने इनिशियल स्टेट से। और वो जो स्लोप वाला ग्राफ है वो देख लीजिए, अपना इनिशियल स्टेट से कुछ ग्राफ लेके चला है, प्रेशर इंक्रीज लेके देख लीजिए प्रेशर पे। अरे प्रेशर है रे राजा, क्या दिक्कत कर रहा है ये प्रेशर, गुस्सा इतना आता है, प्रेशर क्या करेगा, लेके चला, ये देखो सही चर्चा है। अरे भाई क्या चाहिए, ये ले, अब सही है, ठीक है। मतलब आप किसी भी गैस की बात कर रहे हो, उसको आप टेम्परेचर भी दे रहे हो, तो कुछ प्रेशर तो बढ़ेगा ना यार, सही चर्चा है। चलो ठीक है, वही चीज़ है, ये आ गया आपके सामने। और पी प्रोपोर्शनल टी की बात करेगा, पी अपॉन टी कांस्टेंट की बात करना स्टार्ट करेगा। Volume and mass kept constant है। This law can be show graphical by in P and T. खचक खचक आंसर आपके सामने, सही है, मानते हो, मानना पड़ेगा। चलो ठीक है, एग्जाम्पल नंबर 3 आ गया जी। हम्म, वाइट से करेंगे, मजा आ रहा है, बढ़िया लग रहा है। एक सैंपल ऑफ O2 है, एट प्रेशर क्या है 1 ATM। P1 की बात करना चाह रहा है, चलो कर लेंगे। The volume is 100 ml and its temperature कितना है 27 degree. What will be the temperature of the gas? Pressure become 2 ATM। मतलब प्रेशर चेंज हो गया भाई, प्रेशर बिकम, पहले कितना था 1 था, अब कितना हो गया 2 हो गया। वॉल्यूम रिमेन क्या है 100 एम एल, वॉल्यूम में कोई भी चेंज नहीं आया जी, सही चर्चा है। चलो आओ, अच्छा एक बात बताओ, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा घुमाया है, घुमाया कैसे है? अरे ऐसे कोई झूला थोड़ी दे रहे हैं। घुमाया कैसे है कि वॉल्यूम में चेंज नहीं किया, और वॉल्यूम में चेंज नहीं किया कौन सा लॉ बताएगा? गैलुसेक बताएगा। गजब बात कर रहे हो यार, सही बात कर रहे हैं, गजब काहे कर रहे हैं, सही बात है। चलो ठीक है, पूछा क्या है, when the volume 100 ml temperature what will be the temperature of gas, मतलब T2 की बात कर रहा है। T2 बराबर में क्या आएगा, P1 upon T1, उल्टा कर दिया। अरे क्या करते हो ऐसे तुम, P2 T1 upon में P1, कहानी खत्म, खेल खत्म। अच्छा कितना दिया है हमें P2 का वैल्यू, सॉरी T1 का वैल्यू कितना दिया पहले, T1 का 27 डिग्री दिया, 27 प्लस दो सौ सत्तर, तीन सौ, सीधा लिख दूं भाई। अच्छा P2 कितना है, पहला जो प्रेशर है वो है 1, दूसरा जो प्रेशर है वह 2। अरे सर गजब बात करते हो, अरे गजब काहे करते हैं। 600 की बात करेगा भाई, 600 के की, कुछ लोचा किया क्या तुमने, हैं? नहीं नहीं सर सही है, काहे लोचा करेंगे। अच्छा अगर आप चाहते हो इसको सी में निकालना तो 600 माइनस टू सेवेंटी थ्री कर लो, कितना आएगा, three twenty seven, three twenty seven आएगा क्या? हाँ तो इतना भी आएगा, देख लेना, सही है। वो सेंटीग्रेड की बात करना स्टार्ट करेगा। वाकिफ हो नहीं हो? अच्छा मेरी बात सुनो, आपको बोला है साफ साफ कि इसमें क्या करना है आपको, वॉल्यूम 100 से 100 ही रहा, तो वॉल्यूम कांस्टेंट है ना भाई, क्या दिक्कत कर रहा है? तो वही बात बोली, कितना आया? 600 के आया। अरे गजब हो गजब हो गजब हो, 327 ही आया भाई, इतनी बेकार नहीं है हमारी गणित। चलो सही बात है, मानते हो, मानना पड़ेगा, आसान चीज़ है, मुश्किल होता तो बोल देते तुम्हें खुद ही। चलो अवोगाद्रो, इसको आगे जाने की आवश्यकता नहीं है, इसमें बता देते हैं। अवोगाद्रो सर ने क्या बोला, आपको याद होगा मैंने हर बार Avogadro number, Avogadro number, Avogadro number बोला था। वो क्यों बोला? मैंने एक चीज बोली थी, अगर गैस के लिए प्रेशर वॉल्यूम की बात सेम कर देते हो, टेम-, तो टेम्परेचर की बात सेम करते हो, तो उसके लिए गैस के, किसी भी गैस के नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो होंगे एन वन बराबर एन टू बराबर एन थ्री की बात करेगा। हाँ या ना, मानना पड़ेगा। वापस बोल रहा हूं, एक दो गैसेस लिए आपने, दो गैसेस के प्रेशर वॉल्यूम और टेम्परेचर की वैल्यू सेम बात करी है, चेंज नहीं किया, तो उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात भी क्या करनी पड़ेगी, सेम करनी पड़ेगी। आ जाओ मेरे साथ। At same temperature and pressure equal volumes, तीनों चीजें क्या कर दी, बराबर कर दी, इक्वल कर दी। All gas contains equal number of molecules की बात करना स्टार्ट करेगा। मतलब हमने क्या बोला, पी वी टी बराबर है, तो एन वन बराबर क्या आएगा, एन टू आएगा। यही आपका क्या था, एवोगाद्रो लॉ। कितना बढ़िया बनाया, सही चर्चा, मानते हो? अरे मानना पड़ेगा, आसान चीज है, कुछ भी नहीं है। दो गैसेस की बात करनी स्टार्ट कर, वेसल में पड़ी है, प्रेशर भी सेम है, वॉल्यूम भी सेम है, टेम्परेचर भी सेम है। क्या बोलोगे कि उसके लिए अगर तीनों सेम है तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स गैस के लिए क्या होंगे, बराबर रहेंगे, इक्वल रहेंगे, सेम रहेंगे। If P V T are same then N one बराबर में क्या आएगा, एन टू आएगा। कहानी खत्म, खेल खत्म, तुम जीते हम जीते, मनाओ जश्न। चलो ठीक है। डाल्टन्स लॉ इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कीजिए, बहुत काम की चीज है ये। क्या बोला डाल्टन ने? डाल्टन सर ने बोला कि जैसे हम लिखते हैं पीवी बराबर में एनआरटी। अब देख ऐसा है कि मतलब एक डिब्बा ले, डिब्बे में डिब्बा, इसमें अलग-अलग गैसेस पड़ी हैं, कुछ भी ले सकते हो, है ना, ठीक है। अब ऐसा तो है नहीं कि इस गैस में आपने कुछ बोला, मतलब जैसे एन टू एच टू जो भी है और भी डाल दो। अब वो बोल रहे हैं अगर हमें किसी गैस की वैल्यू चाहिए, प्रेशर की बात करना चाह रहे हो, सुनना, प्रेशर की बात करना चाह रहे हो, मान लो आपने एच टू की बात करनी स्टार्ट की, सही चर्चा है, बाकी सभी को एक बार सेम करो। एच टू का अगर आपको प्रेशर की रिक्वायरमेंट है तो आप एच टू के लिए नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स उठा लेंगे। नहीं समझ आया सर? अरे मेरी बात सुनो, मैं बोल रहा हूं जो P है यहां पर पार्शियल प्रेशर की बात करेगा, समझे? जैसे P क्या है, पूरे सभी की बात कर रहा है प्रेशर की, तो हम pressure of P, P one H two के लिए, P one O two के लिए, P, P three N two के लिए। हाँ या ना, सही बात है। अब वो बोल रहे हैं कि हम अगर एच टू का निकालना चाह रहे हैं तो हम सभी मॉलिक्यूल्स को भूल जाएंगे, सिर्फ एच टू पर फोकस करेंगे, एच टू के नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर फोकस करेंगे। तो वो क्या आएगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ एच टू। अगर एन टू की बात करेगा, इसको सभी को भूल जाएंगे, हम बोलेंगे इसने जो एन टू के गैस के मॉलिक्यूल हैं उसने वेसल को पूरी तरह घेरा हुआ है। This is called partial pressure of N two. नहीं सर डांस ही कर रहे हो। अगर O2 की बात करेंगे तो हम बोलेंगे इस पूरे वॉल्यूम के अंदर O2 के मॉलिक्यूल्स ने घेरा हुआ है, तो हम क्या बोलेंगे, पार्शियल प्रेशर ऑफ O2। ये गैसेज आपस में क्या करते हैं, रिएक्ट नहीं करनी चाहिए, बस ध्यान रखना चाहिए। सही चर्चा है। अब टेम्परेचर को हाई रखते हैं, लो करते हैं, हम क्या करते हैं, इसको रिएक्ट होना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने क्या बोला कि अगर आप सभी को मिक्स कर रहे हैं गैसेस के अंदर, तो हम क्या लिख सकते हैं, P mix बराबर में P1, P2, P3 and P1, P2, P3 is the partial pressure. Chemistry में बहुत अच्छे से समझोगे इसको आप। हाँ तो ये केमिस्ट्री के पूरा पार्ट केमिस्ट्री का ही है। अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, सब बराबर है काम, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ भी पढ़ो वहाँ भी पढ़ो, सही चर्चा। पढ़ना स्टार्ट कर। अच्छा, अब इस फॉर्म को हम क्या करेंगे, अलग अलग चीज़ों से फॉर्म को तोड़ेंगे। कहने का मतलब क्या हो गया, P बराबर में P V equals to N R T लिखते हैं, P V equals to N R T। तो हम इसकी फॉर्म कैसे लिखेंगे, P की फॉर्म में लिखना हो तो, ओहो लाला लाला आ जाओ, P V equals to N R T, P N R T V। अच्छा मैंने क्या बोला, बाकी को सेम मान, कोई फर्क नहीं है। चेंज क्या किया, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो क्या बोलेंगे, P बराबर में R T upon V, N one plus N two plus N three plus dash dash dash, जहां तक आपकी इच्छा है। आप समझो जिस चीज को, एन वन एच टू की बात करेगा, एन टू ओ टू की बात करेगा, एन थ्री एन टू की बात करेगा, जो भी है आपके पास गैस की बात करेगा। एक गैस है उसके अंदर आपने सबको भुला दिया, सिर्फ उसको याद रखा जिसको आपने मानना है। एच टू की बात कर ले, ओ टू की बात कर ले, एन टू की बात कर ले, सही है। चलो तन्हा नहीं होना, आ जाओ पढ़ाई करते हैं, सही है चर्चा। चलो आ जाओ पढ़ना स्टार्ट करें थोड़ा सा।
वो बोल रहा है the pressure exert by a mixture of several gases equal to the sum of pressure exert by each component gas present in the mixture. हो सकता है, हो सकता है क्या हो गई, आपको यहाँ एन वन की जगह mu one, mu two, mu three मिले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको फर्क इससे पड़ता है कि हमारा वैल्यू क्या आया। P बराबर में R T upon V, mu इसने अलग कर दिया, तो P mix किस पे डिपेंडेंट है? सिर्फ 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 नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पे। तो P mix की वैल्यू क्या आएगी? R T upon sorry V mu one, mu two, mu three dash dash dash, जहां तक की बात कर रहा हूं। समझ आ? एक बार वापस रिपीट करवाता हूं। देख, बहुत सिंपल चर्चा है। एक गैस के मॉलिक्यूल्स भरे हुए हैं इस तरह टक टक, ठीक है, उसमें क्या है, अलग अलग गैसेस भरी हुई हैं। तो मैंने बोला P बराबर में, P mix बराबर में उस फर्स्ट वाली का गैस का प्रेशर कुछ होगा, सेकंड का होगा, थर्ड का होगा, अलग अलग होगा। सही चर्चा। मैं बोल रहा हूं कि P first के लिए अगर आपको फाइंड करना है पार्शियल प्रेशर, तो आप क्या करोगे, फर्स्ट वाली गैस के लिए नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स देखोगे, सेकंड वाले के लिए देखोगे और थर्ड वाले के लिए देखना स्टार्ट करोगे। इस तरह से वाकिफ हो, होना पड़ेगा, आसान चीज़ है, ठीक है। फिर आप क्या करोगे, उसके बाद N one, N two, N three उस इक्वेशन को जोड़ दोगे, मतलब P के लिए आर टी अपॉन वी की बात करना स्टार्ट करोगे। आसान चीज़ है, ऐसे मत कर यार। चल ठीक है, हो गया, चल ठीक है, आ जाओ। From ideal gas equation, constant इसलिए लिखा है क्योंकि PV equals to constant की बात करते हैं। सुनिए जी, बस कुछ भी नहीं है, इसके आपकी यूनिट बनाई है और कुछ भी नहीं है। PV equals to NRT, R की वैल्यू क्या है, PV equals to NRT को NT को नीचे ले आए। P क्या है, प्रेशर है, V क्या है, वॉल्यूम है, N number of molecule moles है और T क्या है, टेम्परेचर है। सही चर्चा है। अच्छा, PV को हमने लिख लिया वर्क डन, काम, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, टेम्परेचर, क्या बनेगी, जूल मोल इनटू केल्विन, या जूल मोल की माइनस एक, के की माइनस एक, कहानी खत्म, खेल खत्म, ऐसा यूनिट। सही चर्चा, वाकिफ हो, होना पड़ेगा। आर के लिए क्या आएगा, जूल मोल के माइनस वन, कहानी खत्म, खेल खत्म। चलो, आइडियल गैस का ग्राफ, PV equals to NRT। सुनिए जी, आप देखिए जी, R जो है, R की वैल्यू 8.3, ध्यान रखना जी। इस टाइम आप ग्राफ देख रहे हैं आइडियल गैस का किस तरह आ रहा है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन।
जब टेम्परेचर बहुत राइज था तब हम देखते हैं लो टेम्परेचर पे ये बिल्कुल यहां पर है, टेम्परेचर हाई करने स्टार्ट किए, गैस कहां निकल गई। फिर टेम्परेचर और लो किया, डिफ्लेक्शन चेक करो कितना ज्यादा आ गया, और टेम्परेचर लो किया, डिफ्लेक्शन देखो किस तरह आ गया। ये जो T one, T two, T three की बात कर रहे हो टेम्परेचर की, वो रियल गैस ग्राफ की बात कर रहा है। अब इसको मैं खोल के बताता हूं, थोड़ा सा खोल के। मान लो एक गैस में, वेसल में मॉलिक्यूल्स हैं, कंजूसी कर रहे हैं ना हम भी। मान ले ये इस तरह, मान ले ये रियल गैस की बात करते हैं, ये एक आइडियल गैस का मॉलिक्यूल्स की बात करते हैं। जो मॉलिक्यूल्स का बात करते हैं वो बहुत नेग्लिजिबल की बात करते हैं। हम कभी भी हाई प्रेशर की बात करेंगे, हाई सॉरी हाई टेम्परेचर की बात करेंगे और लो प्रेशर की बात करेंगे। इसको ध्यान रखा वाकिफ। हाई टेम्परेचर और सॉरी हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर की बात करते हैं आइडियल गैस के लिए, या रियल गैस की बात करना स्टार्ट करते हैं। आपको ग्राफ में देखिए, जो जब प्रेशर की वैल्यू को हम देखते हैं, प्रेशर की वैल्यू क्या थी यहाँ पे, इसमें सॉरी आर की वैल्यू आइडियल गैस के लिए और किसके लिए, रियल गैस के लिए बराबर थी। जैसे ही टेम्परेचर राइज करना हुआ, प्रेशर की वैल्यू बढ़नी स्टार्ट हुई, गैस कहीं और निकल गई। टेम्परेचर थोड़ा लो किया, गैस कहीं और निकल गई। मतलब हम क्या बोलेंगे, लो पॉइंट के लिए लो टेम्परेचर की बात करेंगे, उस पर आइडियल गैस और रियल गैस लगभग मैच करती है। और ये बात बिल्कुल वाकिफ तरीके से बताइए, जब टेम्परेचर राइज होता है तब आइडियल गैस और रियल गैस का जो ग्राफ होता है वो बिल्कुल लगभग मैच करता है, बहुत कम डिफ्लेक्शन होता है। और आपके सामने दिख रहा है टी वन ज़्यादा है, फिर टी टू से कम है, फिर टी थ्री उससे कम है। सही है, टेम्परेचर ग्राफ किसके बीच में है, पी और आर के बीच में ग्राफ बना है। अगर आप जेड वेड की बात करना स्टार्ट करते हो तो जेड बराबर एक भी लिख सकते हो, जिसको कंप्रेसिबिलिटी बोलते हैं, वो आपके शायद केमिस्ट्री का पार्ट है। ये इस टाइम जेड की वैल्यू क्या है, वन है। जेड की वैल्यू ज़्यादा हो चाहे जेड की वैल्यू कम हो, ये आपके लिए रियल गैस की बात करना स्टार्ट करेगा। सही चर्चा है। पढ़ना स्टार्ट करते हैं, मॉलिक्यूल्स नेग्लिजिबल की बात करना स्टार्ट करते हैं, और, और साथ साथ में इनके बीच में जब बहुत ज़्यादा टकराव होना स्टार्ट करते हैं तो उसमें बोलते हैं कि एब्सेंस ऑफ फोर्स की, इंटरमोलिकुलर फोर्स की बात करना स्टार्ट कर रहे हो। वाकिफ हो, आ जाओ। A gas which obeys the ideal gas equation PV equals to nRT at all temperature and pressure is called an ideal gas or perfect gas.
मॉलिक्यूल्स की बात रहती है नेग्लिजिबल। क्या बोला है? The size of gas molecule is negligible small, बहुत कम छोटा होता है, बोला बात आपको मैंने। There is no force of attraction amongst the molecules of the gas, ना कोई अट्रैक्शन ना रिपल्शन की प्रॉपर्टी, मतलब इसके बीच में कोई भी इंटरमोलिकुलर फोर्स की बात नहीं करेंगे। सही चर्चा मानते हो, मानना पड़ेगा। एक न्यूमेरिकल और लिया हुआ है, बात करते हैं, आ जाओ। एग्जाम्पल 4 बोला है a gas at 27 degree in cylinder has volume कितना है 4 लीटर, प्रेशर जो है वो है 100। Gas is first compressed at constant temperature so the pressure is 150। लिख दें यहाँ पे P1 100, P2 150 है। हाँ क्या दिक्कत कर रहे हो? V1 4, V2 अचार नहीं बनाना, निकालना है। चलो ठीक है, आ जाओ, कैलकुलेट करो चेंज इन वॉल्यूम। चलो भाई आ जाओ, बॉयल्स लॉ लगा दो, क्या करोगे? P1 V1 बराबर में P2 V2, V2 find करना है, P1 V1 upon P2। गजब बात कर रहे हो यार। V1 4, डेढ़ सौ कटा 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 दो तीन, चार दूनी आठ बटा तीन की बात करेगा, तीन दूनी छः, तीन छः अठारह, दो पॉइंट छियासठ की बात करना स्टार्ट करेगा। पर हमें पूछा है चेंज कितना हुआ है वॉल्यूम में राजा, तो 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 क्या करेंगे हम, करेंगे V बराबर में V1 minus V2। पहले कितना था 4, कितना हुआ 2.33 की बात करना स्टार्ट करेगा। This is your change in volume की बात करना स्टार्ट करेगा। नहीं समझ आई? आ जाओ वापस। देख गैस 27 डिग्री की बात कर रहा है सिलेंडर की, वॉल्यूम 4 लीटर है। अरे नहीं भाई, प्रेशर 100 है। बोलना चाह रहा है गैस का सेकंड जब प्रेशर होता है वो 150 हो जाता है। अब बोल रहा है कैलकुलेट करो चेंज इन वॉल्यूम, निकाल दिए 4 पॉइंट कितना आएगा 2.33, एक पॉइंट छियासठ की बात करना स्टार्ट करेगा ना। हाँ सही है, लगभग इतना ही करेगा। अच्छा, it is, it is then heated at constant volume so temperature becomes 127 degree. अच्छा, अब हीट करना स्टार्ट कर दिया, अब टेम्परेचर कितना हो गया 127 हो गया। कैलकुलेट करो न्यू प्रेशर। बड़ा ही दुविधा का विषय है। अरे यार क्या करें क्या ना करें, लाइन लगा देते हैं। दूसरा अब क्या पूछ रहा है, it is heated constant volume so the pressure becomes 127। अब क्या कर दिया, कांस्टेंट वॉल्यूम की बात कर दी, तो P प्रोपोर्शनल क्या बोलेंगे T, P1 upon T1, P2 upon T2। P2 पूछ रहा है, P two बराबर में आएगा P one upon T one into T two. अच्छा, अब जब गैस का प्रेशर 100 से कितना हो गया, 150 हो गया, ठीक है, क्या दिक्कत कर रहे हो, 1500 नहीं 150। भाई क्या कर रहा है, क्या चाह रहा है, 100, अरे आज से लिखने लग गए थे हम तो। अच्छा, टी टू टी वन की बात करते हैं। टी टू की कितना है बेटा, टी टू है, हीटेड करने के बाद टेम्परेचर कितना हो गया, 127 हो गया, पहले कितना था 27, तो टी वन जो आएगा 27 प्लस दो सौ तिहत्तर, अरे यार कितना आएगा 300, और टी टू कितना आएगा 400, क्यों 127 है ना वो, 400 अपॉन में 300, कटा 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 कटा, तीन पंच पंद्रह, हाँ क्या दिक्कत कर रहे हो, 200 के की बात करें, अरे रे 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 200 के की नहीं, न्यूटन मीटर की माइनस टू की बात करेगा, नहीं समझाई। अरे बेटा पहले देख गैस 100 पे थी उसका प्रेशर, फिर 150 हो गया, ठीक है। टेम्परेचर पहला कितना है 27, दूसरा कितना है 127, 200 न्यूटन मीटर। वैल्यूज रखें और कुछ भी नहीं किया, सही चर्चा है, मानते हो, मानना पड़ेगा। गैलुसेक की बात करना स्टार्ट करें। हेयर वी वन चार लीटर, पी वन सौ, पी टू डेढ़ सौ, काट, काटा पीटा करा, एक पॉइंट तैंतीस की ही बात करा जो हमने बताया आपको, लीटर, सही चर्चा, कुछ गलती वलती के चांस तो नहीं है, चलो ठीक है। टी वन कितना है 27, 400 की बात करेगा, और जो टी टू है वो कितने की बात करेगा, 300 की बात करेगा, इसको सही कर लो भाई, ठीक है। और ये टी वन जो है हमारा कितना आ गया, 400 अपॉन 300 की बात करेगा, मतलब 200 की बात करना स्टार्ट करेगा। समझ आया सब कुछ, चलो ठीक बात है। आ जाओ, क्या पढ़ा बॉयल्स के लिए, P proportional one upon V, इसको सीधा लिख दो पी वी, पी वी के बारे में पढ़ा, फिर चार्ल्स पढ़ा, V proportional T की बात करनी स्टार्ट करी, फिर गैलुसेक पढ़ा, P proportional T की बात करनी स्टार्ट करी, फिर अवोगाद्रो पढ़ा, एन वन बराबर एन टू की बात करना स्टार्ट की, फिर डाल्टन पढ़ा, अरे समरी है राजा, P बराबर में क्या आएगा, P one plus P two plus P three, P mix बराबर में करेंगे तो आइडियल गैस इक्वेशन क्या थी, P V equals to N R T. Graph check किए, हाई टेम्परेचर पे क्या रहते हैं, रियल गैस की तरह बिहेव करते हैं, आइडियल गैस रियल गैस की तरह बिहेव करती है, लो टेम्परेचर पे वो डिफ्लेक्शन ज़्यादा दिखाती है। उम्मीद करते हैं लेक्चर समझ आया, पसंद आया, बराबर देखा, बराबर उतारा, बराबर ही घर वालों की बात मान रहे हो। तो आज के लिए इतना ही, सभी को all the very best and thank you very much.